Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में आपको कमीज के साइड स्लिट और घेर पर एक लेस लगाकर बहुत ही सुंदर सा हम डिज़ाइन बनाएँगे, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। इसको बनाने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन बनने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो चलो हम इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम दो लंबी और सीधी पट्टियाँ ले लेंगे। यहाँ पर जो हमारी एक फ्रंट पैनल के लिए रहेगी और कमीज के एक बैक पैनल के लिए रहेगी। मैंने यहाँ इनकी चौड़ाई 2.25 इंच रखी है, सवा दो इंच रखी है। एक को मैं साइड कर देती हूँ। अब इसको हम ये देखिए, जैसा कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, दोनों साइड से फोल्ड कर लेंगे हम इसे और फोल्ड करते हुए दोनों साइड से इसे हम इस पर प्रेस लगाएँगे। प्रेस लगाकर इसको यहाँ पर बिठा लेंगे, जैसा कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। इसी तरीके से हम पूरी पट्टी पर दोनों साइड से फोल्ड करते हुए प्रेस लगा लेंगे। दोनों साइड से फोल्ड करके मैंने प्रेस लगा ली है पूरी पट्टी पर। अब हम इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे, बीच से फोल्ड कर देंगे और इस पर प्रेस लगा लेंगे। इसी तरीके से हम दोनों पट्टी को रेडी कर लेंगे प्रेस लगाकर। और इन पट्टियों की लंबाई आप अपने कमीज के घेर और चाक के अकॉर्डिंग रखें। यहाँ पर प्रेस लगाकर मैंने दोनों पट्टी को तैयार कर लिया है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो। अब मैंने ये एक लेस ली है, हम ये लेस पट्टी के साथ अटैच करेंगे। पट्टी के बीच में हम लेस को रख लेंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हो। और हम पट्टी के किनारे से ये सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई मैं आपको सिलाई मशीन पर लगा कर दिखाती हूँ। यहाँ मैंने पट्टी को और लेस को ले लिया है। यहाँ पर ये देखिए, लेस को हम पट्टी के अंदर रखेंगे इस तरीके से, और पट्टी के किनारे किनारे से हम ये सिलाई लगा लेंगे। ये लेस हमारी इस पट्टी के साथ अटैच हो जाएगी। इस तरीके से हम थोड़ी थोड़ी दूरी पर इसे रखते हुए जाएंगे, सेट करते जाएंगे और ये सिलाई लगाते हुए जाएंगे।
लेस लगाकर मैंने दोनों पट्टियों को तैयार कर लिया है। यह अब हमारे कमीज पर लगने के लिए रेडी हो गई हैं पट्टियाँ। अब हम अपने कमीज पर निशान लगाएंगे। सबसे पहले हम ये देख लेंगे हमारी पट्टी की चौड़ाई कितनी है। यहाँ पर जो पट्टी की चौड़ाई है 1.25 इंच, सवा इंच है। मैंने कमीज पर चाक फोल्ड करने के लिए जो ये निशान लगा रखा है, इस निशान से अंदर की तरफ हम सवा इंच पर निशान लगाएंगे, क्योंकि सवा इंच की हमारी यहाँ पर पट्टी आएगी, इसलिए हम ये अंदर की तरफ सवा इंच पर निशान लगा रहे हैं। मैंने कमीज पर फिटिंग वाली सिलाई अभी नहीं लगाई है, इसलिए इधर ऊपर की तरफ भी हम ये सवा इंच पर निशान लगा लेंगे। अब हम इन निशान को आपस में मिलाएंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। इन निशान को आपस में मिला लेंगे और नीचे वाले निशान को भी हम सीधा कर लेंगे। यहाँ पर मैंने फ्रंट और बैक पैनल दोनों एक साथ रखकर ये निशान लगाया है। अब हम इसको कट करेंगे। ये कट हम निशान के ऊपर से नहीं करेंगे, हम इसमें सिलाई का मार्जिन रखेंगे और ये कटिंग करेंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, मैंने निशान के ऊपर से कट नहीं किया है, साइड से कटिंग की है। सिलाई के लिए मैंने मार्जिन रख लिया है इसमें। इस तरीके से ये हमारी कटिंग हो गई है। अब हम इसमें कट लगा लेंगे यहाँ कोने पर, और नीचे भी हम ये कट लगा लेंगे। जितना हमें इसको फोल्ड करना है, ये निशान लगाया है वहाँ पर हमने ये कट लगा लिया है। कमीज़ की लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग रखें। इसमें हम सवा इंच की पट्टी जोड़ेंगे तो उससे हमारे कमीज़ की लंबाई सवा इंच बढ़ेगी। तो कमीज़ की लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग, अगर आपके कमीज़ की लंबाई आपको ज़्यादा लग रही है तो आप उसे नीचे से कट भी कर सकते हैं। मैंने कमीज़ का फ्रंट पीस ले लिया है, इसको ओपन करके रखेंगे और जो साइड से हमने जो कट लगाए थे उधर से हम इसको फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद हम इस पर एक बार प्रेस लगा लेंगे ताकि हम इस पर जब पट्टी स्टिच करें तो हमें आसानी रहे। और इसी तरीके से हम ये नीचे घेर पर भी फोल्ड करते हुए प्रेस लगा लेंगे, जितना भी आपको कपड़ा फोल्ड करना है।
नीचे घेर पर और दोनों साइड पर कपड़े को फोल्ड करते हुए मैंने प्रेस लगा ली है। अब हम इस पर अपनी वो लेस वाली पट्टी अटैच करेंगे। पट्टी को हम कमीज के नीचे रखेंगे। यहाँ से हम पट्टी को नीचे दबा लेंगे इस तरीके से, जैसा कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। और हम ये किनारी किनारी से सिलाई लगाएंगे। यहाँ कोने पर कैसे सिलाई लगानी है वो भी मैं आपको बताऊंगी दो आसान तरीके से। मैंने कमीज को ले लिया है, लेस को कमीज के नीचे रखा है और अब हम ये किनारी से सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई हम बहुत ही फिनिशिंग के साथ लगाएंगे, जिससे हमारी इस पट्टी का लुक बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ तक हमने ये सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पर हमारा कोना है, यहाँ पर हम निशान लगा लेंगे। ये देखिए कोने पर बिल्कुल मैंने ये निशान लगा लिया है लेस के ऊपर। अब हम यहाँ से निकाल लेंगे, एक बार धागे को कट कर लेंगे। यहाँ पर ये देखिए, ये मैंने यहाँ निशान लगाया है। अब जितनी हमारी पट्टी की चौड़ाई है उतनी दूरी से हम इसको फोल्ड कर देंगे, ये निशान लगा लेंगे और उतनी दूरी से हम इसको फोल्ड करेंगे, जैसा कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। ये मैंने इसको फोल्ड कर लिया। अब इस पर हम ये तिरछी सिलाई लगा देंगे। ये हमने तिरछी सिलाई लगा ली है यहाँ कोने पर। ये हमने कोना बना लिया अपनी लेस के ऊपर, पट्टी के ऊपर। अब हम जैसे हम सिलाई लगाते हुए आ रहे थे वहीं से हम अपनी सिलाई शुरू कर देंगे और ये सिलाई लगाएंगे। ये मैंने एक तरीके से आपको कोने को स्टिच करना बताया है। अब मैं आपको दूसरी तरीके से भी बताऊंगी कि कैसे हम दूसरी तरीके से कोने पर स्टिच कर सकते हैं, सिलाई लगा सकते हैं। ये कोने पर सिलाई लगा ली है, ये हमारा इस तरीके से आ गया है। अब मैं आपको दूसरे कोने पर सिलाई लगा कर दिखाऊंगी कैसे लगाएंगे। पहले हम ये घेर की सिलाई कंप्लीट कर लेते हैं।
अब हम दूसरी तरीके से कॉर्नर पर सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर हमें मशीन से कपड़े को नहीं निकालना है, पट्टी को ऊपर की तरफ फोल्ड करना है। उसके बाद हमें पट्टी को साइड में ले आना है, जैसा कि मैं दिखा रही हूँ। इस तरीके से ये कॉर्नर बना लेना है और कमीज को हम लेस के ऊपर रखेंगे, जैसा कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। और ये सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई लगाते हुए यहाँ हम कॉर्नर तक लाएंगे। ये देखिए कॉर्नर तक मैं सिलाई ले आई हूँ। इसके बाद हम अपने प्रेशर फुट को उठा लेंगे और घुमाते हुए किनारे से सिलाई लगाएंगे। ये देखिए जैसा कि मैं दिखा रही हूँ वीडियो में। और इसके बाद वापस हम सिलाई वहीं कॉर्नर पर ले आएंगे। इस तरीके से ये दूसरी तरह से हम अपना कॉर्नर बना लेंगे। और अब हम ये सीधी सिलाई लगाकर अपनी लेस को अटैच कर देंगे। यहाँ मैंने आपको दो तरीके से कॉर्नर स्टिच करने बता दिए, आपको जो इजी लगे आप उसी तरीके से इसको स्टिच कर सकते हो। अब हम इस पर ये सीधी सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट कर लेंगे। कमीज के फ्रंट पैनल पर मैंने ये लेस लगा लिया है। इसी तरीके से हम बैक पैनल पर भी लगा लेंगे। यहाँ पर मैंने फ्रंट और बैक पैनल दोनों पर ये लेस लगा ली है। अब हम इस पर फिटिंग वाली सिलाई लगाएंगे। दोनों पीस की सीधी साइड को आपस में मिलाकर रखेंगे और आप अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग इसमें निशान लगा लीजिए। यहाँ पर मैं आपको लगाकर दिखाऊंगी किस तरीके से हमें निशान लगाने हैं। ये निशान आप अपनी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग लगाएं। ये मैं अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग लगा रही हूँ चेस्ट और कमर के लिए। और इस कोने से हमारे हिप आएंगे तो यहाँ हम निशान लगाएंगे। इस निशान को हम कमर वाले निशान से मिला लेंगे, जैसा कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। इसी तरीके से हम निशान को मिला लेंगे। और सिलाई लगाने से पहले फ्रंट और बैक वाली जो लेस है हम इसको आपस में मिला कर रखेंगे। इससे हमारी बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आनी चाहिए यहाँ से। तो इसको हमें बिल्कुल ऐसे मिला कर रखना है और उसके बाद ये सिलाई हमें लगानी है। ये निशान के ऊपर से अब मैं साइड की फिटिंग वाली सिलाई लगा रही हूँ। ऊपर से मैंने कमीज को पहले ही कंप्लीट कर लिया था। ये साइड की फिटिंग वाली सिलाई मैंने कंप्लीट कर ली है। ये कुछ इस तरीके से हमारे कमीज का लुक आया है। साइड स्लिट से ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, यहाँ पर आप देख सकते हो।
मैंने ये डिज़ाइन कमीज के नीचे घेर और साइड स्लिट पर बनाया है। आप चाहो तो ये डिज़ाइन कमीज के साइड स्लिट पर भी बना सकते हो, घेर को आप सिंपल रख सकते हो। इस तरीके से ये मेरा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय।